हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप सभी का एक बार फिर से हार्दिक स्वागत है। बात कर रहे हैं ट्वेंटी सेकेंड ऑफ मार्च के फर्स्ट एडिटोरियल सेशन की, Junk inefficiency. सबसे पहले तो ये जान लीजिए किस बारे में आर्टिकल है, ताकि आपको समझ में आए कि टाइटल कैसे यहाँ पे रखा गया है। ये आर्टिकल है स्क्रैपेज पॉलिसी के बारे में। स्क्रैपेज पॉलिसी जो ट्रांसपोर्ट मिनिस्ट्री ने अनाउंस की थी उस बारे में। स्क्रैपेज पॉलिसी का मतलब क्या है? स्क्रैपेज पॉलिसी से मतलब है कि जो पुराने वाहन हैं, जो काफ़ी समय पुराने वाहन हैं, जो फ्यूल गजलर्स हैं, जो पोल्यूशन बढ़ाते हैं, उन सबको हटाकर नया वाहनों की खेप लेकर आना, ठीक है। और उसके लिए जो भी जिनके पास वाहन है, चाहे प्राइवेट व्हीकल्स है, गवर्नमेंट व्हीकल्स हैं, उनको परसुएड करना कि आप पुराने वाहनों को हटा दीजिए, नए वाहन लेकर आएंगे, उनको कुछ इंसेंटिव देना, इस प्रकार की पॉलिसी को स्क्रैपेज पॉलिसी बोलते हैं। तो उसी के बारे में ये आर्टिकल है, Junk inefficiency. Junk का मतलब कबाड़ को बोलते हैं, जो चीज़ सामान ख़राब हो चुका है, पुराना हो चुका है, उसे कहेंगे Junk. Inefficiency, एफिशिएंसी का ऑपोजिट है। एफिशिएंसी का मतलब कुशलता या दक्षता है, इन लग गया इसका मतलब अकुशलता है। तो जो कबाड़ है, जो पुराने हो चुके हैं वाहन, उनकी अकुशलता, उसकी अक्षमता, ठीक है, इसको लेकर ये आर्टिकल लिखा गया है। तो कह रहे हैं स्क्रैपेज पॉलिसी कैन वर्क। तो ये जो पॉलिसी है जो मैंने समझाई अभी आपको, ये पॉलिसी का मतलब है कि पुराने वाहनों को हटाकर नए वाहन लेकर आने की जो पॉलिसी है उसे कहते हैं स्क्रैपेज पॉलिसी। तो ये काम कर सकती है। कब कर सकती है काम? If incentives are confined to, confined के साथ टू लगता है, कन्फाइंड टू का मतलब लिमिटेड टू होता है। ये तभी काम कर सकती है जब इंसेंटिव्स, इंसेंटिव्स का मतलब प्रोत्साहन, आप किसी को कोई लालच दे दें या कोई प्रोत्साहन दे दें कि अगर आप ऐसा करोगे तो आपको ये रिवॉर्ड दिया जाएगा, उसको बोलते हैं इंसेंटिव्स। इंसेंटिव्स को देखकर आर है, कन्फाइंड यहाँ पे थर्ड फॉर्म है, तो incentives are confined passive voice हो गया। तो यदि इंसेंटिव्स को कन्फाइंड रखा जाए, फ्यूल एफिशिएंट व्हीकल रिप्लेसमेंट, कि भाई ये कहा जाए कि आप पुराने वाहन दे दीजिए और आपको नया वाहन मिलेगा, तो ये फ्यूल एफिशिएंट व्हीकल रिप्लेसमेंट होगा, इसलिए हम यहाँ पुराने वाहनों को रोड से हटा रहे हैं। तो ये इंसेंटिव्स यहाँ तक कन्फाइंड होने चाहिए, यहाँ तक लिमिटेड होने चाहिए। फ्यूल एफिशिएंट का मतलब जो कम आ, मतलब ईंधन जिसमें खपत होती हो, ठीक है। व्हीकल गाड़ी को बोलते हैं, रिप्लेसमेंट्स, रिप्लेसमेंट्स का मतलब विस्थापन होता है। तो स्क्रैपेज पॉलिसी कैन वर्क, ये सब्जेक्ट है, ये इसकी वर्ब है। स्क्रैपेज पॉलिसी काम कर सकती है कब? यदि इंसेंटिव्स को कन्फाइन रखा जाए, इंसेंटिव्स को यहाँ तक रखा जाए, मतलब प्रोत्साहन कौन से हो, प्रोत्साहन ये हो कि फ्यूल एफिशिएंट व्हीकल रिप्लेसमेंट्स होंगे, ठीक है। तो ये इस प्रकार से रिप्लेसमेंट्स होंगे, पुराने वाहनों को हटाया जाएगा, नए वाहनों को लाया जाएगा। तो इस प्रकार के इंसेंटिव से ये पॉलिसी जो है वो काम कर सकती है। तो स्क्रैपेज पॉलिसी सब्जेक्ट था, कैन वर्क इसकी वर्ब थी, इंसेंटिव सब्जेक्ट था, आर कन्फाइंड इसकी वर्ब है, कन्फाइंड में टू लगता है, ये सब चीज़ें जानने योग्य थी। The much awaited, much awaited में मच के बाद में अवेटेड जो है पास्ट पार्टिसिपल है। ये बात हमेशा याद रखें कि पास्ट पार्टिसिपल होगा तो मच लगेगा, अगर प्रेजेंट पार्टिसिपल आईएनजी फॉर्म होती तो यहाँ पे वेरी का प्रयोग हम करते हैं। तो the much awaited vehicle scrappage policy, तो काफ़ी समय से जिसका इंतजार था वो जो व्हीकल स्क्रैपेज पॉलिसी है, कौन सी policy? Announced by the transport ministry, जिसकी घोषणा की गई परिवहन मंत्रालय के द्वारा। कमिंग आफ्टर द मूव, और ये किस मूव के बाद में आ रही है? कमिंग आ रही है आफ्टर द मूव, इस कदम के बाद। कौन सा कदम था? अ ग्रीन टैक्स।
कि एक कदम यहाँ पे चला गया था परिवहन मंत्रालय के द्वारा, ग्रीन टैक्स लिया जाएगा। ग्रीन टैक्स का मतलब वो टैक्स है जो कि अगर आप पोल्यूशन फैला रहे हैं वाहन, ठीक है, हानिकारक गैसों का एमिशन उससे होता है तो उन पर एक टैक्स लगता है, उसका नाम ग्रीन टैक्स है। एजिंग, एजिंग का मतलब होता है ओल्ड, ग्रोइंग ओल्ड, डिटीरियोरेटिंग, जो खराब हो रहे हैं, जो पुराने पड़ रहे हैं उसको बोलते हैं एजिंग। ग्रीन टैक्स किस पर लगेगा? पुराने और पॉल्यूटिंग ऑटोमोबाइल्स, और जो प्रदूषक ऑटोमोबाइल्स हैं, जो प्रदूषण बढ़ाते हैं उन पर। प्रोमिसेज, अब देखिए ये जो सब्जेक्ट था आपका स्क्रैपेज पॉलिसी, इसकी वर्ब यहाँ पे है प्रोमिसेज। प्रोमिसेज ये वादा करती है पॉलिसी, मतलब भविष्य में ये संभावनाएँ लेकर आती है। इकोनॉमिक बेनिफिट्स, इससे आर्थिक लाभ होंगे। अ क्लीनर एनवायरनमेंट, एक साफ सुथरा वातावरण होगा। एंड थाउजेंड्स ऑफ जॉब्स, और हज़ारों जॉब्स होंगे। थाउजेंड्स इसलिए है क्योंकि इससे पहले कोई संख्या नहीं है। अगर थाउजेंड से पहले कोई संख्या लगा देते आप तो थाउजेंड्स नहीं होता, फिर थाउजेंड ही होता। एक बार फिर समझें, जिस पॉलिसी का काफ़ी लंबे समय से इंतजार था, मच अवेटेड थी, मैंने बताया वो ध्यान रखिएगा, पास्ट पार्टिसिपल से पहले मच लगता है। तो बहुत जो काफ़ी लंबे समय से जिसका इंतजार था वो व्हीकल स्क्रैपेज पॉलिसी, जिसका अनाउंसमेंट ट्रांसपोर्ट मिनिस्ट्री के द्वारा किया गया। तो ये जो पॉलिसी है ये आ रही है इस मूव के बाद कि जो मूव चला गया था ट्रांसपोर्ट मिनिस्ट्री के द्वारा कि ग्रीन टैक्स लगाया जाए किस पर, पुराने और पोल्यूटिंग जो ऑटोमोबाइल्स हैं, जो प्रदूषक ऑटोमोबाइल्स हैं उन पर। तो ये इस कदम के बाद, ग्रीन टैक्स की घोषणा के बाद जो ये स्क्रैपेज पॉलिसी आई है, ये यहाँ पे प्रॉमिस करती है, ये यहाँ पे संभावना दिखाती है कि अगर ये स्क्रैपेज पॉलिसी लागू हो गई तो इससे इकोनॉमिक बेनिफिट्स होंगे, एक क्लीनर एनवायरनमेंट होगा और हज़ारों जॉब्स मिलेंगे। Although it will take until April 1st 2022, although यद्यपि, it will take इसमें लगेगा, कितना टाइम लगेगा, इतना समय तक लगेगा। अनटिल का प्रयोग समय के लिए करते हैं। एक बात ये भी याद रखिए कि अनटिल है वो नेगेटिव वर्ड है, इसके साथ नोट नहीं लगाते हैं। तो ये लगेगा 1 अप्रैल 2022 तक का समय, किसके लिए, for vehicles belonging to the government. Vehicles के लिए, वो उनसे व्हीकल्स, वो व्हीकल जो संबंधित है, बिलोंग में टू लगता है, किससे संबंधित है, गवर्नमेंट से, और किससे, पब्लिक सेक्टर से, सार्वजनिक क्षेत्र से। टू बी स्क्रैप्ड, और किसमें समय लग रहा है कि इन व्हीकल्स को स्क्रैप करने में, स्क्रैप का मतलब यहाँ पे है रिमूव, इनको हटाने में, ठीक है। तो इनको हटाने में टाइम लगेगा 1 अप्रैल 2022 तक का। अनदर ईयर, इसके बाद एक और साल लगेगा, देयर आफ्टर, देयर आफ्टर मतलब आफ्टर it, इसके बाद एडवर्ब है ये। To identify junk heavy commercial vehicles, किसमें, पहचानने में, क्या पहचानने में, Junk कबाड़, हैवी भारी, कमर्शियल वाणिज्यिक, व्हीकल्स वाहन। थ्रू किस माध्यम से पहचाना जाएगा, मैंडेटरी फिटनेस चेक्स, मैंडेटरी का मतलब कंपलसरी, कि अनिवार्य रूप से फिटनेस चेक किया जाएगा, अनिवार्य रूप से फिटनेस चेक के सेंटर्स होंगे, वहाँ पे पता लगेगा कि ये वाहन, अ, सही है कि नहीं है, ये मतलब उन मापदंडों पे खरा उतरता कि नहीं उतरता, क्या ये ज़्यादा फ्यूल गजलर तो नहीं है, ये पॉल्यूटिंग ऑटोमोबाइल की श्रेणी में तो नहीं आता है, ये फिटनेस चेक होगा। उसके माध्यम से एक साल और लग जाएगा ये पहचान करने में कि Junk हैवी कमर्शियल व्हीकल्स को पहचान करने में। एंड फाइनली अदर व्हीकल्स, और फिर अंततः एक और व्हीकल, एक और व्हीकल्स, अदर व्हीकल्स मतलब अन्य व्हीकल्स को पहचानने में बाई 2024, 2024 तक का टाइम लग जाएगा। तो ये तो बात हो गई ऑल्दो से जुड़ी हुई, तो यद्यपि ये सब चीज़ें हैं फिर भी यहाँ पे कॉमा लगा हुआ है, तो ऑल्दो के वाले केस में अगर दूसरा क्लोज आप स्टार्ट करते हो तो यट भी हो सकता है, स्टिल भी हो सकता है, कॉमा भी हो सकता है। तो यहाँ कॉमा लगाया हुआ है, फिर भी it is a constructive road map. Road map का मतलब कुछ चीज़ आप जब प्राप्त करना चाहते हो उसके लिए जो योजना आपने बनाई है उसको रोड मैप बोलते हैं, ब्लू प्रिंट बोलते हैं, ठीक है। जो कुछ भी आप प्राप्त करना चाहते हैं उसके लिए जो आपकी योजना है उसको बोलते हैं रोड मैप। तो ये फिर भी एक रचनात्मक रोड मैप है, एक अच्छी योजना है, ठीक है। फिर समझ लीजिए, कह रहे कि यद्यपि 2022 तक का टाइम लगेगा, 1 अप्रैल 2022 तक का, किसके लिए? व्हीकल्स को स्क्रैप करने के लिए। व्हीकल्स कौन से हैं? जो गवर्नमेंट और पब्लिक सेक्टर संबंधित हैं, उनको हटाने के लिए। फिर एक और साल लगेगा ये पहचानने में कि कौन से वो व्हीकल्स हैं जो Junk हैवी कमर्शियल व्हीकल्स की श्रेणी में लाए, रखे जा सकते हैं, और ये किस माध्यम से होगा? ये अनिवार्य रूप से फिटनेस चेक्स के माध्यम से होगा। और अंततः अन्य जो व्हीकल्स हैं उनको पहचानने में 2024 तक का टाइम लग जाएगा। फिर भी ये कंस्ट्रक्टिव रोड मैप है, एक रचनात्मक कार्य है, एक रचनात्मक योजना है। It will be no easy task, ये कोई आसान काम नहीं होगा। It will be no easy task, it subject है, इसकी वर्ब जो है विल और बी, will model है, मॉडल ऑक्सिलरी है, विल के साथ में बी, we zero form है। तो ये कोई आसान कार्य नहीं होगा। How ever, हालांकि, to put in place, put in place का मतलब होता है अस्तित्व में लाना। अ क्रेडिबल सिस्टम, एक विश्वसनीय सिस्टम, किसका? Automated fitness checking centres. Automated, automatic fitness checking centres बताइए, ऐसे सेंटर्स जो फिटनेस चेक करने वाले होते हैं, विद हेल्प फ्रॉम, और हेल्प किसकी चाहिए इसके लिए? फ्रॉम स्टेट्स, राज्यों से। किसके लिए हेल्प चाहिए? असेस, असेस का मतलब होता है इवेल्युएट करना, परीक्षण करना, जांचना। जांचने के लिए, क्या जांचने के लिए? कि वेदर कमर्शियल और कमर्शियल एंड प्राइवेट व्हीकल्स की क्या जो कमर्शियल प्राइवेट व्हीकल्स हैं आर रोड वर्दी, क्या वो रोड के लायक हैं? वर्दी जहां जुड़ेगा उसका मतलब लायक होता है। आफ्टर 15 एंड 20 ईयर्स, 15 से 20 साल के बाद रेस्पेक्टिवली क्रमशः, मतलब कमर्शियल व्हीकल्स के लिए 15 साल, प्राइवेट व्हीकल्स के लिए 20 साल, उसके बाद में भी क्या ये लायक हैं? एज द पॉलिसी इनविजेस, जैसा कि ये पॉलिसी, इनविज का मतलब होता है, इनविजेस का मतलब होता है परिकल्पना करना, एंटिसिपेट करना, जैसा कि इस पॉलिसी का पूर्वानुमान है, ठीक है। इस पॉलिसी में ये मेंशन है कि कमर्शियल व्हीकल को मान लिया जाएगा कि वो स्क्रैप मतलब एक Junk बन चुका है जब 15 साल हो गए हों खरीदारी के बाद, और प्राइवेट व्हीकल जो है 20 साल के बाद ये खारिज हो जाएगा। एक बार फिर समझे, it will be no easy task, ये कोई आसान काम नहीं होगा। हाउएवर, हालांकि, to put in place a credible system, क्या काम आसान नहीं होगा कि आप कोई विश्वसनीय सिस्टम लेकर आ रहे हो। पुट इन प्लेस का मतलब एग्जिस्ट करवाना, अस्तित्व में लेकर आना। क्या आप एक विश्वसनीय सिस्टम लेकर आ रहे हो, किसका? ऑटोमेटेड फिटनेस चेकिंग सेंटर्स का। ऑटोमेटिक फिटनेस चेकिंग सेंटर्स मतलब बताया था ना, फिटनेस चेक के द्वारा पता लगेगा, आइडेंटिफाई कर पाओगे, आपको एक साल और लगेगा, उसी की बात कर रहे हैं। तो ऑटोमेटिक फिटनेस चेकिंग सेंटर्स को स्थापित करना आसान काम नहीं होगा स्टेट्स की सहायता से, ठीक है, ये स्टेट की सहायता इसमें चाहिएगी ताकि उसमें मतलब किसके लिए चाहिए ये, ये प-, ये मतलब परीक्षण करने के लिए, जांचने के लिए कि कमर्शियल प्राइवेट व्हीकल्स जो है वो रोडवर्दी है कि नहीं 15 से 20 सालों में, 20 सालों के बाद, अ, क्रमशः, जैसा कि ये पॉलिसी में परिकल्पना है, जैसा कि इस पॉलिसी में पहले से पूर्वानुमान लगाया गया है। इक्वली इंपॉर्टेंट और इतना ही बराबर इंपॉर्टेंट ये भी है कि एनफोर्समेंट will be की। एनफोर्समेंट का मतलब होता है लागू करने की प्रवृत्ति, ठीक है। एनफोर्समेंट से मतलब है कोई भी चीज़ है उसको लागू कैसे किया जाए, उसकी प्रवृत्ति, उस प्रोसेस को बोलते हैं एनफोर्समेंट। उतना ही महत्वपूर्ण है एनफोर्समेंट will be की, की का मतलब महत्वपूर्ण, कि लागू कैसे किया जाए, आपने योजना तो बना ली। टू गेट देम स्क्रैप्ड, ये गेट प्लस थर्ड फॉर्म है, ये आपका पॉजिटिव वर्ब है, प्रेरणार्थक क्रिया बोलते हैं इसको। गेट के बाद आप जब इतना से याद रखें आप तो कि गेट के बाद जब आपको एक और वर्ब लगानी हो तो वो थर्ड फॉर्म के रूप में लगेगी, तो यहाँ पे स्क्रैप दे रखा है, इसका मतलब कोई काम करवाना। तो उतना ही महत्वपूर्ण है enforcement will be key to get them scrapped, कि आप जब इसको योजना को लागू करोगे तो लागू करना ही बहुत महत्वपूर्ण है ताकि उनको स्क्रैप किया जा सके, उनको हटाया जा सके। Once they are found unfit, जब एक बार उनको ये पा लिया जाए, दे आ रहा है किसके लिए, दे आ रहा है उन व्हीकल्स के लिए। जब उन व्हीकल्स को ये पता लगेगा कि ये अनफिट है फॉर यूज, उपयोग में लाने के लिए, and stop them from moving to smaller towns. और इंपॉर्टेंट किसके लिए है कि इनको रोका जाए, इन वाहनों को रोका जाए किस चीज़ से, कि ये स्मॉलर टाउन, छोटे कस्बों में ना चले जाएं, कि शहरों से ठीक हटा दिए लेकिन गांव में फिर चलने लग गए, ऐसा भी नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो कह रहा है इक्वली इंपॉर्टेंट, उतना ही इंपॉर्टेंट है enforcement will be the key, will be key, कि इस प्रोसेस को लागू करने का जो प्रोसेस है वो यहाँ पे महत्वपूर्ण होगा। एनफोर्समेंट सब्जेक्ट है, will be यहाँ पे इसकी वर्ब है, की महत्वपूर्ण होगा। टू गेट देम स्क्रैप्ड, इनको हटाना, वाहनों को हटाना, जब एक बार ये पता लग जाए कि वो यूज़ करने के लायक नहीं है। और दूसरी बात रोकना, क्या रोकना, उनको रोकना from moving to smaller towns, कि वो स्मॉलर टाउन्स में ना चले जाएं। स्टॉप के साथ में फ्रॉम लगेगा। जो भी रोकने संबंधी वर्ब्स होती हैं, चाहे स्टॉप हो, चाहे प्रिवेंट हो, चाहे प्रिक्लूड हो, ठीक है, ये जितनी भी वर्ब्स ऐसी होती हैं उन सब में फ्रॉम का प्रयोग करते हैं। और फ्रॉम चूंकि प्रेपोजिशन हो गया तो आगे I N G लगेगा, ठीक है। States must also come on board. On board का मतलब हो गया शामिल होना, किसी भी ग्रुप में शामिल होना, किसी योजना में शामिल होना। तो स्टेट्स मस्ट आ रहा है ऑब्लिगेशन के लिए आता है, बाध्यता के लिए आता है, राज्यों को ज़रूर से ज़रूर इस, अ, मतलब योजना का हिस्सा बनना चाहिए। To provide road tax and registration concessions, किसके लिए, ताकि रोड टैक्स प्रोवाइड करने के लिए, रोड टैक्स देने के लिए और रजिस्ट्रेशन कंसेशन देने के लिए। कंसेशंस का मतलब छूट। While the automobile industry is expected, तो ये तो हो गया राज्य की तरफ से ये एक्सपेक्टेशन है। दूसरा ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री है उससे ये एक्सपेक्ट किया जाता है, ये पैसिव वॉइस है, To sweeten the deal with genuine discounts, कि इस डील को और आकर्षक बनाए। स्वीटन वैसे तो मधुर बनाना, मीठा बनाना, लेकिन यहाँ पे इस डील को और अधिक आकर्षक बनाए, कैसे बना सकते हैं? जेन्युइन डिस्काउंट्स, कुछ मतलब जेन्युइन डिस्काउंट्स देकर, कुछ छूट देकर, जेन्युइन मतलब वास्तविक, और न्यू व्हीकल्स, नए व्हीकल्स पर, नए व्हीकल्स छूट दोगे तो पब्लिक आकर्षित होगी उसकी तरफ और वाहन खरीदेगी, ठीक है। <clears throat> तो कह रहे हैं स्टेट्स को निश्चित रूप से इस योजना में शामिल होना चाहिए रोड टैक्स प्रोवाइड करने के लिए और रजिस्ट्रेशन कंसेशंस देने के लिए, ठीक है। मतलब यहाँ पे रोड टैक्स और रजिस्ट्रेशन कंसेशंस ये प्रोवाइड करने के लिए, ऐसे पढ़ो इसको, ठीक है, कि रोड टैक्स में छूट दे राज्य और राज्य सरकारें और रजिस्ट्रेशन, अ, में छूट मिले यहाँ पे, है ना। इसको प्रोवाइड करने के लिए यहाँ पे स्टेट्स को इस योजना में शामिल होना चाहिए। जबकि ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री से क्या एक्सपेक्ट किया जाता है, तो ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री से एक्सपेक्ट किया जाता है कि वो उस डील को अधिक आकर्षक बनाए, कैसे बनाए, जेन्युइन डिस्काउंट देकर नए व्हीकल्स पर। स्टेट सब्जेक्ट था, इसकी वर्ब मस्ट और कम है, यहाँ पे ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री सब्जेक्ट है तो इज एक्सपेक्टेड है। Transport minister Nitin Gadkari who has had limited success, who यहाँ पे इन्हीं के लिए आ रहा है, हैज़ हैड, देखो हैज़ के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म है तो हैज़ हेल्पिंग वर्ब है, हैड मैन वर्ब है। तो परिवहन मंत्री जो नितिन गडकरी है <clears throat> जिनको बहुत ही कम सफलता मिली है, लिमिटेड सक्सेस मिली है, with enforcement of the amended motor vehicle act of 2019, इन्होंने, अ, संशोधित मोटर व्हीकल्स एक्ट लगाया था उन 2019 का, उसके एनफोर्समेंट में उसको लागू करने से इनको लिमिटेड सक्सेस मिली है। States are not entirely on board, states जो हैं वो मतलब पूरी तरीके से, अब कारण क्या रहा, क्योंकि स्टेट्स जो हैं पूरी तरीके से शामिल नहीं हुए इस योजना में, ठीक है। हैज़ द, अब ये हैज़ आ रहा है नितिन गडकरी के लिए, हैज़ द डिफिकल्ट टास्क, इनके पास मुश्किल कार्य है ऑफ इंश्योरिंग, सुनिश्चित करने का, that the scrappage plan gets their support, कि जो ये योजना है, इनके स्क्रैपेज योजना है, ये इनका, इनका सपोर्ट मिले। देयर किसके लिए आ रहा है, देयर आ रहा है स्टेट्स के लिए। एंड द बैकिंग, बैकिंग का मतलब सपोर्ट, और सपोर्ट मिले किसका, मैन्युफैक्चरर्स का, जो वाहन निर्माता हैं उनका। Who stand to, stand to का मतलब होता है पर्टिकुलर पोजीशन में होना, किसी विशेष स्थिति में होना। तो ये किस स्थिति में है, benefit from a spurt in demand, कि मैन्युफैक्चरर्स को चूँकि डिमांड बहुत ज़्यादा हो जाएगी, फिर चूँकि पुराने वाहन हट जाएँगे, नए वाहनों की डिमांड आएगी, तो ये उनको लाभ होने वाला है, ठीक है ना। तो इनका भी इनको सपोर्ट चाहिए। स्पर्ट का मतलब होता है इंक्रीज, ग्रोथ, वृद्धि, ये नाउन है यहाँ पे क्योंकि ए लगा हुआ है इससे पहले, ठीक है। एक बार फिर समझिए क्या कहना चाहता है। ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर नितिन गडकरी, ये सब्जेक्ट हुआ, इसकी सीधी सीधी वर्ब देखोगे तो देखो यहाँ पे है, कहाँ पे है इनकी वर्ब जो है, एक मिनट देख लेते हैं, चलो ये देखो ये रहा, ये इसकी वर्ब है इससे पहले, ये देखिए ये सब्जेक्ट और ये इसकी वर्ब है, ठीक है। तो ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर नितिन गडकरी जो है हैज़ अ डिफिकल्ट टास्क, इनके पास मुश्किल कार्य है सुनिश्चित करने का, प्रिपरेशन है तो I N G है, क्या कि स्क्रैपेज प्लान को स्टेट्स का सपोर्ट मिले। इससे पहले दे रखा है कि इनको एक लिमिटेड सक्सेस मिली थी इस लॉ को, इस एक्ट को एनफोर्स करने में, मतलब जो एक संशोधित मोटर व्हीकल एक्ट था उसको संशोधित, मतलब उसको लागू करने में। कारण क्या था? कारण कि स्टेट्स जो हैं इस योजना में पूरी तरह शामिल नहीं हुए थे, ठीक है। तो लेकिन अब की बार इनको सुनिश्चित करना है कि इसके स्क्रैपेज प्लान को पूरा सपोर्ट उनका मिले और मैन्युफैक्चरर का सपोर्ट भी मिले। और मैन्युफैक्चरर्स के लिए कहा गया हु लगाकर कि मैन्युफैक्चरर्स जो हैं, जो व्हीकल निर्माता हैं, बनाते हैं, इनको मतलब ये ऐसी स्थिति में है कि इनको बेनिफिट होगा क्योंकि डिमांड में स्पर्ट आने वाला है, डिमांड में बढ़ोतरी होने वाली है। Heavy commercial vehicles which contribute disproportionately, तो ये है भारी जो वाणिज्यिक वाहन है, विच इन्हीं के लिए है जो कि कंट्रीब्यूट करते हैं डिस्प्रोपोर्शनेटली टू पॉल्यूशन, गैर अनुपातिक रूप से, मतलब एक निश्चित अनुपात नहीं, बहुत ज़्यादा ये मतलब करेंगे, डिस्प्रोपोर्शनेटली पॉल्यूशन के अंदर कंट्रीब्यूट करते हैं, कंट्रीब्यूट के साथ में टू लगता है। और क्या बता रखा आगे हाइफन लगाकर 1.7 मिलियन लैक फिटनेस सर्टिफिकेट्स, 1.7 मिलियन ऐसे भारी वाणिज्यिक वाहन हैं, कमर्शियल व्हीकल हैं, जिनके पास फिटनेस सर्टिफिकेट्स नहीं हैं, इनके पास ऐसी कमी है, ठीक है। <clears throat> तो heavy heavy commercial vehicle subject है, विच रिलेटिव प्रोनाउन है, इसकी वर्ब जो है ये कंट्रीब्यूट हो गई, डिस्प्रोपोर्शनेटली एडवर्ब है, टू पोल्यूशन कंट्रीब्यूट के साथ में टू प्लस इसका ऑब्जेक्ट दे रखा है। इसमें आगे समझा रखा है कि 1.7 मिलियन जो है वो लैक, ये इसी को देखकर है, ये 1.7 मिलियन हैवी कमर्शियल व्हीकल्स हैं, इसको देखकर वर्ब प्लूरल है, फिटनेस सर्टिफिकेट्स की कमी है। अब फिर से देखो ये व्हीकल्स को देखकर इसकी वर्ब ये पोज है। Pose the biggest challenge, pose का मतलब रेज करना, प्रस्तुत करना, सामने लेकर आना। तो ये जो चीज़ें हैं ये मतलब बहुत बड़ी, सबसे बड़ी एक चुनौती है, ठीक है, चुनौती खड़ा करते हैं। मैनी ऑफ these, इनमें से अनेकों ऐसे हैं, कैन नॉट बी रिप्लेस्ड, कि इनको रिप्लेस नहीं किया जा सकता क्विकली, जल्दी से। क्या कारण है? In the absence of financial arrangements, financial arrangements की अनुपस्थिति में, मतलब इनके पास वित्तीय इतनी व्यवस्था नहीं है। फॉर स्मॉल ऑपरेटर्स, छोटे ऑपरेटर्स के लिए, who have oppose the new measures, और छोटे जो ऑपरेटर्स हैं इन्होंने क्या किया है, जो नए कदम है इनको अपोज किया है, इनका विरोध किया है, ठीक है। तो कह रहा है कि मैनी ऑफ these, इनमें से अनेकों जो हैं कैन नॉट बी रिप्लेस्ड, इनको मतलब ये मैनी किसके लिए आ रहा है, ये हैवी कमर्शियल व्हीकल्स के लिए आ रहा है, इनको रिप्लेस नहीं किया जा सकता, can not be replaced passive voice है, क्विकली जल्दी से एडवर्ब है। In the absence of financial, कारण क्या है, क्योंकि स्मॉल ऑपरेटर्स को इतना फाइनेंशियल अरेंजमेंट नहीं है, और ये स्मॉल ऑपरेटर्स के रिलेटिव प्रोनाउन दे रखा है हु, ये स्मॉल ऑपरेटर्स जो हैं इन्होंने अपोज किया, इन्होंने विरोध किया है नए मेजर्स का। Vehicle scrappage and replacement is seen internationally. अब देखो एक्चुअली ये सब्जेक्ट है आपका, ये पूरा एक पेयर वर्ड के रूप में, एक, एक आइडिया के रूप में दे रखा है। तो व्हीकल स्क्रैपेज और ये रिप्लेसमेंट है, है ना, तो ये जो है इज सीन इंटरनेशनली, इसको देखा गया है इंटरनेशनली, एक अंतर्राष्ट्रीय तौर पर एज ए रूट की एक रास्ता है to rejuvenate COVID nineteen affected economies. Rejuvenate का मतलब है ब्रिंग टू लाइफ बैक, है ना, एक बार फिर से जीवन, नया जीवन देना, री एनर्जाइज करना, रीएक्टिवेट करना, पुनः सक्रिय करना, ये सब होता है rejuvenate. Covid nineteen affected economy, तो वो अर्थव्यवस्था जो कि कोविड नाइन्टीन से प्रभावित है उस अर्थव्यवस्था को फिर से सक्रिय करने का एक तरीका है। कैसे? By privileging green technologies. Privilege का मतलब होता है एक प्राथमिकता देना, विशेषाधिकार देना।
और ये कैसे किया जा सकता है? ग्रीन टेक्नोलॉजीज को, मतलब जो ऐसी टेक्नोलॉजी, ऐसी तकनीक जो कि पर्यावरण का ध्यान रखे, पर्यावरण का ख्याल रखे, उसको बोलते हैं ग्रीन टेक्नोलॉजी। तो इनको सपोर्ट करके नोटेबली मुख्यतया इलेक्ट्रिक व्हीकल्स, विशेष करके इलेक्ट्रिक व्हीकल्स, इलेक्ट्रिक व्हीकल से पोल्यूशन नहीं होगा। And also as an initiative, और साथ में एक इनिशिएटिव होगा, <clears throat> एक इनिशिएटिव के रूप में to achieve net zero emissions. Initiative किसका? टू अचीव, प्राप्त करने के लिए नेट जीरो एमिशंस। एमिशन का मतलब उत्सर्जन होता है, हानिकारक गैसों का उत्सर्जन। नेट जीरो मतलब जीरो पे पहुंचा दिया जाए उत्सर्जन। बाय मिड सेंचुरी 2050 तक, इस शताब्दी के बीच तक, किसके तहत? इस एग्रीमेंट कमिटमेंट्स के तहत, ये प्रतिबद्धताएं जो दिखाई थी पेरिस एग्रीमेंट में, उसके तहत। एक बार फिर समझें, कह रहा है कि व्हीकल स्क्रैपेज और जो रिप्लेसमेंट है, इस योजना को देखा गया है इंटरनेशनली, अंतर्राष्ट्रीय तौर पर एडवर्ब है, किस रूप में कि एक मार्ग है पुनः सक्रिय करने का उस अर्थव्यवस्था को जो कोविड नाइन्टीन से प्रभावित है। और कैसे कर सकते हो? ग्रीन टेक्नोलॉजीज को प्राथमिकता देकर, विशेष करके इलेक्ट्रिक व्हीकल्स को प्राथमिकता देकर। साथ में ये एक इनिशिएटिव है to achieve net zero emissions. क्या इनिशिएटिव है? कि प्राप्त करने का कि नेट जीरो एमिशंस की जो प्रतिबद्धता है, मतलब जीरो उत्सर्जन की प्रतिबद्धता जो है मिड सेंचुरी तक उसको आ, क्या किया जाए, उसको मतलब यहाँ पे आ, प्राप्त कर लिया जाए पेरिस एग्रीमेंट के तहत, जो यहाँ पे प्रतिबद्धता दर्शाई थी कि 2050 तक जीरो एमिशन तक पहुँचा देंगे, कि वाहनों से उत्सर्जन नहीं होगा हानिकारक गैसों का, इस प्रतिबद्धता तक पहुँचने के लिए। India's automobile ecosystem is complex. Bharat का जो ऑटोमोबाइल इकोसिस्टम है, भारत का जो ऑटोमोबाइल एक माहौल है, वो जटिल प्रकार का है। With dominant legacy motor spanning fossil fuels driven vehicles and a nascent EV segment. Nascent का मतलब जो नया नया है, डेवलपिंग है। स्पैनिंग का मतलब जो फैला हुआ है, <clears throat> ठीक है, स्प्रेडिंग है। तो भारत का जो ऑटोमोबाइल इकोसिस्टम, मतलब भारत में ऑटोमोबाइल का फैलाव कहाँ से कहाँ तक वो समझाया गया है कि भारत का ऑटोमोबाइल इकोसिस्टम है जो कॉम्प्लेक्स, काफ़ी जटिल प्रकार का है। कारण क्या है? With dominant legacy motor, dominant मतलब प्रभावी, लीगेसी मोटर्स मतलब जो विरासत से चली आ रही मोटर्स है, पारंपरिक रूप से काफ़ी दिनों से चली आ रही जो मोटर्स हैं, जिसका फैलाव कहाँ से कहाँ तक है। कुछ मोटर ऐसे भी हैं, ऐसे वाहन हैं जो फॉसिल फ्यूल से चलते हैं, ड्रिवन का मतलब जो चलते हैं इससे, ठीक है। और साथ में वहाँ से लेकर नेसेंट ईवी सेगमेंट, अब ये नया नया इलेक्ट्रिक व्हीकल सेगमेंट, तो फॉसिल फ्यूल से चलने वाले वाहन भी है, तो इलेक्ट्रिक व्हीकल भी मौजूद हैं। इस प्रकार से भारत का जो ऑटोमोबाइल इकोसिस्टम थोड़ा कॉम्प्लेक्स प्रकार का है। The industry share pre Covid was, मतलब कोविड नाइन्टीन से पहले जो इंडस्ट्री का शेयर था, कौन सी इंडस्ट्री है? ये ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री है, इसी कारण से दे लगा हुआ है। इसका जो शेयर था was about 7.5% of GDP, ये जीडीपी का 7.5% तक था। With significant downstream employment, significant का बड़ा, डाउन स्ट्रीम का कम, एम्प्लॉयमेंट का रोजगार, ठीक है। इसमें मतलब काफ़ी मतलब बहुत ही कम एम्प्लॉयमेंट इसमें मिलता था, बट लेकिन it also imposes a fuel import burden. हालांकि है तो जीडीपी का 7.5% ही, लेकिन ये यहाँ पे फ्यूल इंपोर्ट बर्डन काफ़ी ज़्यादा डालता है। मतलब भारत पे, देश पर इम्पोज थोपता है फ्यूल इंपोर्ट, मतलब फ्यूल हमें इंपोर्ट करना पड़ता है, तेल यहाँ पे आयात करना पड़ता है, ये बर्डन बहुत ज़्यादा डालता है। The centre has to arrive at a balance, arrive के साथ एट लगता है, रीच अगर होता तो यहाँ प्रेपोजिशन नहीं लगता। तो सेंटर को एक संतुलन की स्थिति में पहुंचना है, सेंटर के साथ में हैज दे रखा है, ठीक है। एंड हैव इंसेंटिव्स, और यहाँ पे साथ में कहाँ पहुँचना है, ऐसी स्थिति में, लाभ की स्थिति में, मतलब एक इंसेंटिव्स होने चाहिए, कुछ प्रोत्साहन के कदम होने चाहिए, दैट रिवॉर्ड मैन्युफैक्चरर्स, वो प्रोत्साहन के कदम जो कि रिवॉर्ड दे मैन्युफैक्चरर्स को, जो व्हीकल्स के मैन्युफैक्चरर्स हैं, जो वाहन बनाते हैं उनको, that are the most fuel efficient. कैसे व्हीकल्स, वो व्हीकल्स जो कि मोस्ट, अ, फ्यूल एफिशिएंट है, जो कम तेल खाते हों, जो कम प्रदूषण फैलाते हों, ऐसे। फेलियर टू प्रायोरिटाइज, फेलियर असफलता, किस चीज़ में, प्रायोरिटाइज फ्यूल एफिशिएंसी, प्रायोरिटाइज प्राथमिकता देना, फ्यूल एफिशिएंसी ईंधन की क्षमता, एंड मैंडेट अनिवार्य बनाना, आवश्यक बनाना, इवन हायर स्टैंडर्ड्स कहीं ज़्यादा उच्च स्तर वाले, एंड एनहांस टैक्सेस और टैक्स बढ़ाना, किस पर, फ्यूल गजलर्स, वो वाहन जो कि फ्यूल पीते हैं। फ्यूल गजलर का मतलब जो फ्यूल पीते हैं, मतलब काफ़ी ज़्यादा उसमें कंजम्पशन होता है फ्यूल का। Will only repeat the mistakes, इससे क्या होगा, ये केवल और केवल वो जो गलतियां की थी, कौन सी गलतियां, of vehicle exchange programmes abroad, abroad का मतलब जो विदेश में हुए थे, ठीक है, तो व्हीकल एक्सचेंज प्रोग्राम जो, अ, विदेशों में लागू हुए थे, ये होता है फॉरेन कंट्रीज में, अब्रोड ये एक, अ, एडवर्ब है, तो वही वीक, मिस्टेक आप कर दोगे। फिर समझना, तो कह रहा है कि अगर आप असफल रहे किस चीज़ में, कि आप अगर फ्यूल एफिशिएंसी को प्राथमिकता नहीं दे पाए, ठीक है, मतलब ऐसे वाहनों को प्राथमिकता नहीं दे पाए जो फ्यूल एफिशिएंट है, साथ में अगर आप समर्थ नहीं बना पाए, अगर आप अनिवार्य नहीं कर पाए हायर स्टैंडर्ड्स को, और टैक्सेस अगर नहीं बढ़ा पाए फ्यूल गजलर्स पर, तो इससे क्या होगा, इस फेलियर से, ये फेलियर की वर्ब है, ये केवल और केवल रिपीट करेगा उन मिस्टेक्स को जो मिस्टेक्स व्हीकल एक्सचेंज प्रोग्राम्स विदेशों में चलाए गए थे, वहाँ जो गलतियाँ हुई थी वही मिस्टेक आप यहाँ पे फॉलो, अ, करने वाले हो रिपीट। और वहाँ पे हुआ क्या था, उन जगह पे जो full environmental benefits could not be realised, जो पूर्ण स्तरीय पर्यावरणीय लाभ की आप सोच रहे थे वो वहाँ पे प्राप्त नहीं किया जा सके, उनको, अ, रियलाइज नहीं किया जा सका, मतलब फुलफिल नहीं किया जा सका। And tax payers ended up, और वहाँ पे जो टैक्स पेयर्स थे, जो टैक्स, अ, देने वाले लोग थे, उनको inefficiency के लिए सब्सिडी देनी पड़ी। एंड अप का मतलब होता है परिणित होना, रिजल्ट निकलना, सब्सिडाइजिंग सब्सिडी देना, inefficiency अकुशलता। तो जो इनएफिशिएंट वाहन थे उनके लिए उनको सब्सिडी चुकानी पड़ी, समझ रहे हो।
इकोलॉजिकल स्क्रैपिंग, अब कह रहा है कि इकोलॉजिकल स्क्रैपिंग, ऐसी स्क्रैपिंग मतलब हटाना वाहनों को इकोलॉजिकल पारिस्थितिक तंत्र को ध्यान में रखकर एज ए कॉन्सेप्ट, एक कॉन्सेप्ट के रूप में, must lead to high rates of materials recovery. इस ये इससे क्या होगा, ये निश्चित रूप से लीड टू परिणित होगा, रिजल्ट निकलेगा, काफ़ी उच्च दर आएगी यहाँ पे मटेरियल्स रिकवरी की, मतलब मटेरियल्स जो स्क्रैप किए जाएंगे, फिर जो मटेरियल्स है उसको रिकवर करने की काफ़ी उच्च दर यहाँ देखने को मिलेगी। इससे ये होगा एयर पोल्यूशन रिड्यूस होगा, माइनिंग एंड माइनिंग यहाँ पे रिड्यूस होगी, है ना, and pressure on the environment, और एनवायरनमेंट पर जो प्रेशर है वो कम हो जाएगा। बात समझ में आ रही है? तो इकोलॉजिकल स्क्रैपिंग जो है एक कॉन्सेप्ट के रूप में, जो ये पारिस्थितिक तंत्र को ध्यान में रखकर, पर्यावरण को ध्यान में रखकर जो स्क्रैपिंग का ये मुद्दा है एक कॉन्सेप्ट के रूप में, इससे क्या होगा, एक तो मटेरियल्स की रिकवरी काफ़ी ज़्यादा होगी, दूसरा एयर पोल्यूशन, माइनिंग और प्रेशर जो है एनवायरनमेंट पर वो कम होगा। ठीक है, तो ये था दोस्तों आज का एडिटोरियल। मिलेंगे कल एक नए सेशन के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, thank you very much.